कि हालो एब्रिवान वैलकाम बैक टो एमेल टे यह नी आई होप आप लोग अच्छे होंगे तो एस यह सेल की तरफ से हमारी एक नियो बेकेंशी निकली हुई है जिसमें हमाई मेडिकल अफसर डेंटल अफसर लेप टेकनिशिन नर्सिंग असिस्टेंट प्यों फीमेल अटे में टेलिग्राम करें पेज दूँगा और अभी आपको बता दूँगा कैसे बनना है कुछ कंडिशन्स बता रखी है अपर और मेडिकल फिटनेश सेटिपकेट हमाल लिए इस चीसे सफार में जरूरी होता है तो जो भी नए जोड़ी हो वो सब्सक्राइब जरू कर देगा सबसे पहले जो वेकिंशी है हमारी निकली है गवर्मेंट अफ इंडिया मिनिस्टी और डिपेंज एक सर्विसमेंट कंट्रीविटी हेल्ट स्कीम इस्टिशन हेड़को इस चीसे सेल देव लैली फोन नंबर आपको प्रोबाइड करवा रखा जी मिलाडी प्रोबाइड कर हो सकते हैं और आगर आप सिभी दियां है तो आपके लिए एवेनिग मौंच्स की सिघ्ष म् आपको मिलती है और अगर आप सर्विसमेन है तो आपको और एक साल की सिभी श्रहारमेंट मिलती है मिश्रनपंट अपकी अमस्ट प्रeluस पय अगर आपके पास है तो आप अप अप्लाई कर सकते हैं आपके लिए इंट्रिवी के लिए बिलाए जाएगा और इंट्रिवी में आपका तो अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो आकका marty अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका tyre कि पर्फूएंस अप्लाई करना अपके ऻने की व करने के ट् relates करेगा और साल्ल हैं BDS minimum 5-year work experience आपके पास होना चाहिए है merit in BDS be the other addition qualification exchange more than 5-year आपका देखा दाएगा total only एक ही vacancy है और उसमें भी आपकी सेली पिछ तरह दारी बनेगी lab technician में अगर आप apply करना चाहते हैं तो आपके पास होना थे हैं B1T और matriculation higher secondary 10 plus 2 with science के साथ में रिकोगना इंस्ट्यूट बोर्ड डिप्लोमा इं मेडिकल टेक्लोजी फ्रम रिकोगना इंस्ट्यूट मिनिम त्री यर एक्पेंस इन लेव असिस्टेंस इन मेडिकल लेव डिप्लोमा के साथ में आपका तीन साल का एक्पेंस ही तो टोटल दो व 5-3 एक्पेंस है एन डिप्लोमा कोर्से से अर आपका पाथ इस लिस्टी नर्सिंग का और एक्पेंस है आपके पाथ 10 साल का तो आप कर सकते हैं अल्ली एक आपको सेलीज में परमंद में लेगे लिए फिमेर एटेंडेंट में आपकी सेलीज एगीज में 16801 वेकंसी और लिटरेट मनें 5-year बर्क एक्पियेंस इन सिबिल आर्मी हेल्थ इंस्ट्यूट से अगर आपका और एक्पियेंस आप आप मौर दन 10-year फिर्ष्ट एड कोर्स है तो अपलाई कर सकते हैं डेंटल हैजिस की बात करें तो डिपलोम हेल्डर इंडेंटल हैं आपके पास डी एच डोरा कोर्स है आपको से मिन्यूम फाइव एक्पियेंस आपका डेंटल लेवरोटी एक्पियेंस इन तो अपलाई कर स रखते हैं टोटल एक वेकंसी आपकी रहेगी और 161800 इसमें सेली रहेगी आपके तो आपकी सबसे इंपोर्टन चीज़ है यहां पर एक वेबसाइट प्रोपाइट करवा रखिए उसके बाद आपके लिए फोर नमबर हैं तो वेबसाइट पर आपके लिए जितने भी हमा टोप 10 आप रहेगी आपके लिए प्रोपाइट नो पेमेंट विल बी गिविए फोर इस 10 देश वीज़ वता रुखा रुखा है लास्ट आपको वता रखिए रिसीट की 6 अपर रहेगी है यहां पर 24 और अप्ले कीसीट रहेगी अपर 1240 और अप्लिकाशन रिसीट आपके इंट्रव्यू आपका उनने से परखल गोई होगा और यह थेंज होता तो आपको एसी से से की वेपसाइट पर देखने को मिल जाएगा है अपको जाना पड़ेगा है और आपके लिए जो यहां पर अपने एप्लिकेशन फारम में बेलना है तो आप बेज सकते हैं यहां पर बता रहा है नो आई सी पॉलिकलीनिक के ठीक है नच्ट आप देखे लिए अपके लिए अप्लिकेशन फारम यहां प्रोवाइट करवा रहा है तो आपको यहां पर अप्लायाट करना हो कौन सी पॉस्ट के लिए बढ़ रहे हैं नेम है आगर एक सर्विस में नंबर है तो क यहां देख सकते हैं यह यह आप पासिंग यह आप बता रखा है और डिली असिस्टिट अब टूए अटेच्ट तो हर जैसे कि अगर आपका दाहर काड हो गया एजुकेसिंग कॉलिपकेशन होगी हर पेच्प आपके सायन हो जाएं तैन डाल देजिए तैन डाल देजिए ले अगर आपके पास है तो अटेच करना पड़ेगा प्लेस और प्लिविंग इन जॉप क्यों छोड़ा था आपने और यहां बता है रजिस्टिशन नंबर एंड डेट आप रिजिस्टिशन इंडिया इस्टिट मेडिकल काउंसिल फोड़ काउंसिल फोड़का प्रजिस्टि इस वालों के लिए है ठीक है डिटेल्स और प्रीवेस से सर्विस इन आर्मी सेंट्रल स्टिट में अगर आप रहा चुके हैं तो फोड़का प्याप को लगानी होगी एक सर्विस्ट में पीप और डिस्चार्ज हो कि अपनी टोटल पीडियो अप सर्विंग नहां लगाना है अपको अपना बरवाने पड़ेगा ठीक होती है तो अनेगजर ए और बहारा प्रवाइड होता है अपको पूरॉइज नुन नोटिप्केशन उसमें आपको अनेगजर ऑनेगज़र अपनेड़ में ज तीन सब्द्रिखनिके लिए नहीं पर दो यहां पर रखाय है दोग तो बर्किंग आवर भी यहां पर प्रोबाइट करवा रखें कितना आपका रहता है यहां और लीविंग वदारका है 2.5 डेस का टर्मिनेशन वदारका है सब्सक्राइब कर लेना और सब्सक्राइब कर लेना और सब्सक्राइब करके हमाया चैनल लाइक भी कर देना इस वीडियो हम ऐसी मोर अपडेट देते रहते हैं थैंक यू